तो है इवरीवन बूर्णिंग कैसे हैं आप लोग तो मैं हूँ डाक्टर उमेस आर्टिफिसियल इंसलेशन मुरादाबाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यूपी का एक मात्र एकला होता है जहाँ पे ट्रेनिंग इस्टिचूट है और यहाँ पे लबबब तीर मैने के ट्र कितने ट्रेनिंग लेने के बाद आपका फ्यूचर क्या है पूरा जानकारी दिया जाएगा उससे पहले कहूंगा अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में बेल आइकन भी दबाए ताक कि आपको इस तरह का वीडियो का तो साथ क्रशी बंतराले से है के अंदर सब्सक्राइब करें ट्रेनिंग है उसमें बच्चे फ्यूरी भी सीखते हैं तो शाला में गायाओं के उपर हम लोग यू है ए-ई की ट्रेणिंग देते हैं और प्रशिच्छन उनको डेक्सिनिशन का देते हैं इंजेक्शन लगान बातों का ध्यान रखना होता है इंको पहली है प्राथ्री चिक्सा हम छोटी-मोटी गाव अगर दिक्कत है कोई है ना चोटी-मोटी का आव में हम इस तरह की चोटी-चोटी चीए जो है या किसी को लूज मुशिल वगरा दस्तवस्त हो ने हैं उनके लिए पेट के कीवनों की दवावा देना जो है इस अपकार यह लोग सीखते हैं दूसरा कृतिम गरवाधान सीखते हैं में वही है और तीसरा वैक्सिनेशन जी है प्रोग्राम को चिखाया जाता है किस तरह से व जरी सागत कर सकते हैं ओके सर बहुत बहुत शुक्रिया थैंकियो तो आप लोक कैसे हो भाई बढ़िया सब यू पी से हो कैसा सिखाया जा रहा है कोई दिक्कत सब बढ़िये हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं सभी को सभी को ट्रेम नहीं कितने दिनों से हैं इंस्ट्यूट का कहां से मानने आता है इसके बारे मानने चाहिए और कितने दिन कर दिखाया जाता है इसमें हमारा जो कर रहता है त्रिमान का प्रैक्टिकल त्योरी में क्या क्या पढ़ाया जाता है इनका थ्योरी में हमारी एक बुक है अधिकल में क्लिनिकल मेडिसीं क्लिनिकल मेडिसीं कुन सा बच्चा आ सकता है उसके लिए कितना पढ़ाई ज़रूरी है इसमें आने के लिए जो नियुंतम योगता है वो टैन्थ क्लास होना चाहिए पास आओ और उसके बाद जो डोकुमेंट से वह इनको क्या थैन्थ क्लस का चाहिए अधार कट चाहिए हिंदूस्तान का कहीं कभी बच्चा यहां पे आका ट्रेनिंग ले सकता है तीन मेने की यह का सटिफिकेट दी जाएगी जो गवर्मेंट से मान्यता होगा मैं चाहूंगा सर के बच्चों से भी क्या-क्या नोट बुक में लिखवाते हैं वह भी दिखाया जाए इनका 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 बुक चालो हो गए हमारी जो इनको अनिमल ब्रीडिंग कंप्लीट हो गई है इस इसी सबसे बनाए गया है कौन-कौन से अनिमल ब्रीडिंग है यह तो इस इतना कम्प्लीट करना होगा अगली नेक्ट क्या चल जाती है हमारी एनिमन नूट्रीशन कि इसके बाद नूट्रीशन में कैस क्या खिलाना है कैसे रखना मतलब इतना सिखा दिया जाता है कि अपन हमारी और यह जादे रहते हैं परोटीम कि बता देते और तो आप जैई हुआरो तो ऊसमें क्या प्रोटीम की मातरा अलग से देनी पड़े घित प्रोटक्शन उसका प्रोपर रहएं आपके एक्सपेरियंस के मताविक तीन महिने में बच्चे इतना सीख लेते हैं कि उनको कोई डाउट ही नहीं रहता होगा करना है उसमें कोई डाउट नहीं रहता है किसान के दरवाजे पर जाकर नॉर्मल बच्चे ना लिए अबनॉर्मल है कैसे हमारा क्या ग्यामर रहने चांस रहेंगे पर सुरूब कैसे नहीं रहेंगे कैने का पूछने का मतलब था यह कि अगर कोई बंदा गाय या बकरी के बारे में नहीं जान रहा हो पशुक के रिलेटेड उनको नौलेज नहीं हो तो यहाने के बाद उसको सब भी चीज बताया जाता है कि ब्रीड क्या होता है कितनी ब्रीड होते हैं भैसों में कैसे करें पांच मिनट का क्ला होता है अराम से सीख जाता है तो आप लोग से जाना चाहूंगा सब्सक्राइब लुए अमरो यूपी सभी यूपी कहीं है कहां कहां महारश्ट्रा से आ है कैसे यहां पर यूटूब के दौर आहे कैसा सिखाया चाहरे कितने दिन हो गया आपको जान कैसा लग रहा हाने के बाद किसी तरह का कोई प्रोब्लम ठंडी जादा है को दिक्कत ठ तो इतना टेंपरेचर होता ही निया, 20 डिग्री तक रहता है अलग पर आप लोग भाईया, बरेली यूपी, आप भी महरास्ट्रा, दोजन महरास्ट्रा, और आप लोग यूपी के बाहर वाले, तमिलाडू, यूटूब देखकर, हिंदी आ रहा है भाईया, थोड़ा लेंग्विज प्रव्लम हो रहा है, सर इनको थोड़ा बढ़ा सतन दाई और आप लोग भाईया, वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल में कहां से, दोनों आप लोग वेस्ट बंगाल से हो, तीन लोग हो आप लोग, कोई दिक्कत हो रहा है, उदे तो ठंडी इतना होती होग इससे थोड़ा कम है यूपी में थोड़ा जादा रहता है और किसी तरह का कोई प्रावलम तो नहीं है आप लोगों को कोई दिक्कत हो तो बता है सर से मैं बोलूँगा कोई दिक्कत नहीं ओके बहुत बढ़िया थैंक्यू तो दोस्तों लगबख सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से दी गई है कैसा लगा वीडियो कॉमेंट करके जरूर बता है वीडियो बढ़िया लगा हो तो लाइक शर जरू करते हैं थैंक्स पर वाचिंग